हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Rumana's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी ब्रेड रोल बनाने का बहुत ही आसान और बहुत ही नयातरीका। ना ही ब्रेड को बेलना है, ना ही ब्रेड के अंदर कुछ भरना है और ना ही कोई झंझट है। पाँच मिनट में सिर्फ तीन ब्रेड से बनाइए ढेर सारे ब्रेड के रोल। इतने टेस्टी रोल बनते हैं ना कि बच्चे बड़े सभी खाकर बहुत ही खुश हो जाने वाले हैं। अगर मेरी रेसिपी आपको देखना पसंद है और आप चैनल पे नए हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आइए फिर देरी किस बात की, रेसिपी हम फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने तीन ब्रेड के स्लाइस ले लिए हैं, ताज़ी ब्रेड के ही स्लाइस लेने हैं और सिर्फ तीन स्लाइस ही लिए हैं। और ब्रेड को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। हाथ की हेल्प से ही बहुत ही आसानी से हो जाते हैं और आप चाहो तो नाइफ्स की हेल्प से भी आप छोटे-छोटे टुकड़े कर सकते हो। यहाँ पर मैंने ब्रेड के स्लाइस कर लिए हैं छोटे-छोटे टुकड़ों में। और दूध ले लेना है फ्रेंड्स, एक कप से थोड़ा कम है। और दूध डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अगर आपको लगे कि ब्रेड और भी ड्राई है तो और दूध ऐड कर सकते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा दूध नहीं डालना। यहाँ पर हाफ कप के करीब दूध यूज़ हुआ है और इसे सोक करके हमें थोड़ी देर के लिए अलग रख देना है। चार बॉईल पटेटोज़ ले लिए हैं और इसे ग्रेटर की हेल्प से बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रेट कर लेना है। ग्रेट हम इसीलिए करेंगे ताकि इसके अंदर जो बड़े-बड़े पीसेस आते हैं वो बिल्कुल भी ना आए। देखिए यहाँ पर मैंने चारों आलूओं को ग्रेट कर लिया है और अभी जो मिक्सर रेडी किया था वो भी बहुत ही अच्छी तरीके से बिक चुका है फ्रेंड्स। इसे हाथों की हेल्प से अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अभी हमने जो आलू को ग्रेट करके रखे हैं वो हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए ब्रेड और चार आलूओं से ढेर सारे रोल रेडी होने वाले हैं। आलू बॉईल हो जाने के बाद उसे उसका पानी अच्छी तरह से ड्रेन कर लेना है और आलू ठंडे हो जाए उसके बाद ही हमें इसे ग्रेट करना है। यहाँ पर मैंने हाफ टेबल स्पून के करीब अनियन पाउडर ले लिया है और हाफ टेबल स्पून के करीब गार्लिक पाउडर ऐड कर दिया है। आपके पास ये पाउडर नहीं है तो आप गार्लिक और अनियन छोटे-छोटे पीसेस में कट करके भी डाल सकते हो। Half tablespoon red chilli, chilli flakes, हल्दी पाउडर वन टीस्पून, नमक स्वाद अनुसार ले लेना है। और यहाँ पर एक मसाला है मैजिक का नाखेंगे हम, मैगी का। अगर आपके पास मैगी का टेस्ट मेकर है तो वो भी आप ले सकते हो। एक पैकेट डाल देंगे, ये बहुत ही मैजिक का काम करेगा हमारे ब्रेड रोल में, तो इसे बिल्कुल स्किप ना करें। अब यहाँ पर मैंने क्या किया है, थोड़ा सी ऑयल ले लिया है वन टेबल स्पून। यहाँ पर हम ज़ीरा ऐड कर देंगे, वन टीस्पून के करीब ज़ीरा ऐड कर लेना है। तेल गरम हो चुका है, तेल गरम होने के बाद ही हम डालेंगे। और वन टीस्पून राई है और ये थोड़ा क्रैकल हो जाए उसके बाद हम करी लीव्स थोड़े ऐड कर देंगे। करी लीव्स से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और यहाँ पर मैंने पांच हरी मिर्च कट करके रखी थी, जो बहुत तीखी वाली नहीं थी, वो मैंने ऐड कर दी है। उसे बहुत ही बारीक चॉप कर लिया है। बस इस मिक्सचर को बहुत ही अच्छी तरीके से हमें सेक लेना है।
और इससे क्या होगा फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा हमारे ब्रेड रोल में के मिक्सचर में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। अब हमने जो मिक्सचर बना के रेडी किया है, उसमें हम ये जो तड़का हमने रेडी किया है, वो हम डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और बहुत ही मस्त टेक्सचर आएगा। यहाँ पर मैंने हरी मिर्च ली है, आप हरी मिर्च लो तो ध्यान से लेना क्योंकि हमने इसमें चिली फ्लेक्स भी ऐड किए हैं, इसीलिए हरी मिर्च कम लेनी है। इसे हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। इसमें फ्रेंड्स कोई मैदा, आटा, चने का आटा, कोई जात का आटा डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। हम ऐसे ही बनाएंगे। अगर अगर आप फ्रेंड्स प्याज इसमें ऐड करते हो तो आपको आटा ज़रूर डालना है क्योंकि प्याज उसका पानी छोड़ता है और हमने ऐसा कोई भी लिक्विड इंग्रेडिएंट्स इसमें यूज़ नहीं किया है और ब्रेड डाली है फ्रेंड्स, तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा। आप देख सकते हो मुक्की लगा लगा कर हमें बहुत ही अच्छी तरीके से इसका डो रेडी कर लेना है। देखिए डो बहुत ही अच्छी तरीके से रेडी हो चुका है। अब हमें फ्रेंड्स क्या करना है, हाथों में तेल लगा लेना है। थोड़े थोड़े पोर्शन लेंगे, हमें जो साइज़ के रोल बनाने हैं इतनी साइज़ का ही हम पोर्शन लेंगे। वीडियो में दिखा रही हूँ ऐसे ही आपको करना है। पहले बॉल शेप बना लेना है और फिर से फिर इसे रोल रोल करते हुए बहुत ही अच्छा छोटा सी रोल बना लेना है। आप इससे छोटा भी बना सकते हो, आपको जैसा शेप पसंद हो ऐसा शेप आप बना सकते हो। देखिए मैंने एक रोल रेडी कर लिया है, एक और रोल रेडी करके दिखा देती हूँ। और इसमें कड़ी पत्ता कभी आए तो आप निकाल सकते हो। बस हाथों की हेल्प से बहुत ही अच्छी तरीके से रोल रेडी कर लेना है और ये रोल बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और बिल्कुल हाथों में चिपकते नहीं हैं। ये बिल्कुल हमारा एकदम ड्राई मिक्सचर रेडी हो चुका है। और देखिए यहाँ पर मैंने ढेर सारे रोल रेडी कर लिए हैं फ्रेंड्स। सिर्फ तीन ब्रेड में ढेर सारे रोल रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हो। आप चाहो तो इसके बॉल शेप भी बना सकते हो, टिक्की शेप भी दे सकते हो, आपको जो शेप पसंद हो वो दे सकते हो। और अब यहाँ पर हम ब्रेड रोल को डिप करने का बैटर रेडी कर लेंगे। दो टेबलस्पून के करीब मैंने यहाँ पर मैदा ले लिया है। मैदे में हम थोड़ा पानी ऐड कर देंगे। दो चम्मच आटे में दो चम्मच पानी जाने वाला है। बस इस पानी को हमें विस्कर की हेल्प से विस्क कर लेना है। लम्स फ्री एक घोल रेडी कर लेना है। और बैटर हमारा बहुत जाड़ा नहीं होना चाहिए, गाढ़ा नहीं होना चाहिए, एकदम लिक्विड कंसिस्टेंसी में होना चाहिए, एकदम पतला सी। देख लीजिए आप, देखिए एकदम पतला बैटर हमें रेडी करना है। देखिए बस ऐसा पतला बैटर रेडी कर लेना है और ब्रेड क्रम्स बना लेने हैं। यहाँ पर मैंने फ्रेश ब्रेड के ब्रेड क्रम्स बना रही है। आपके पास रेडीमेड ब्रेड क्रम्स पड़े हैं तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो।
बस एक रोल ले लेना है, इसे बहुत ही अच्छी तरीके से डिप कर लेना है बैटर में और ब्रेड क्रम्स में हम इसे कवर कर लेंगे ब्रेड क्रम्स से। देखिए वीडियो में दिखा रही हूँ, ऐसे ही आपको करना है। और ये ब्रेड क्रम्स की कोटिंग बहुत ही अच्छी सी होनी चाहिए क्योंकि हमने आलू के मिक्सचर में कोई आटा रेडी नहीं किया तो रोल हमारे छूटने नहीं चाहिए, इसीलिए ब्रेड क्रम्स से हमें बहुत ही अच्छी सी कोटिंग कर लेनी है। वीडियो में दिखा रही हूँ मैं आपको, देखिए। और ये रोल बहुत ही फटाफट से रेडी हो जाते हैं। और इस दिवाली की भाग दौड़ में बस ये फटाफट से रेडी कर लीजिए और इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हो। जिप पाउच या एयर टाइट कंटेनर में पैक करके भी रख सकते हो। और ये आराम से पंद्रह बीस दिन चलेंगे क्योंकि हमने इसमें प्याज यूज़ नहीं किया, प्याज का पाउडर यूज़ किया है और गार्लिक का पाउडर यूज़ किया है, तो हम इसे आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। अगर प्याज और गार्लिक आप यूज़ करते हो फ्रेंड्स तो हम इसे सिर्फ पाँच से दस दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं क्योंकि प्याज का पानी छुटता है और ये फिर आलू ख़राब होने लगते हैं। और देखिए ये थर्ड वाला मैं बता देती हूँ रोल ऐसे करना है। पहले बैटर में डिप कर लेना है और फिर ब्रेड क्रम से इसे कोटिंग कर लेनी है। और फ्रेंड्स आप बल्क में बनाते हो तो मैं एक ट्रिक बताऊंगी आपको कि जो बैटर है इसमें तीन चार पाँच जितने आ रहे हैं इतने डाल दीजिए और फटाफट से इसे बैटर में डिप कर लीजिए और बस ब्रेड क्रम में डालकर इसकी बहुत ही अच्छी सी कोटिंग कर लेनी है। तो ये बहुत ही आसान रहता है, एक एक कर कर एक एक कर कर बहुत टाइम लग जाता है। अगर हम बल्क में बना रहे हैं तो बस इसी तरह बहुत सारे लेके डिप कर लीजिए और इसकी कोटिंग कर लीजिए, तो ये फटाफट से रेडी हो जाएंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं सारे रोल फटाफट से रेडी करके आपको दिखा देती हूँ। देख लीजिए कितने ढेर सारे रोल बन के रेडी हो चुके हैं और ये बहुत ही अच्छी सी कोटिंग हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, तेल को बहुत ही अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। गरम गरम तेल हो उसके बाद ही हमें ब्रेड रोल को गरम तेल में प्लेस करना है। अगर ठंडा तेल होगा तो ये छूट सकते हैं, लेकिन हमने ब्रेड से इतनी अच्छी कोटिंग की है फ्रेंड्स ये छूटेंगे बिल्कुल नहीं। बस यहाँ पर देखिए मैंने ढेर सारे रोल प्लेस कर दिए हैं, जितना फ्राई पैन में आ रहा है इतने तो मैंने प्लेस कर दिए। लेकिन मैं आपको ये बताऊंगी कि ओवरलोडेड बिल्कुल ना करें, इसे इसे फ्लिप करने की थोड़ी तो जगह रखनी ही है। बस देखिए मैं आपको बहुत ही स्पीड में बता देती हूँ क्योंकि ये ऑलरेडी वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है। बस इसे फ्लिप कर लेना है, सारे रोल्स को फटाफट से फ्लिप कर लेना है और उलट पुलट कर कर गोल्डन ब्राउन होने तक इसे बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। ये देखिए फ्राई हो चुके हैं और बस हमें इसे निकाल लेना है। ये हमारे क्रिस्पी करारे ब्रेड रोल बन के रेडी हैं। आप देख सकते हो बहुत ही स्पीड में ये फ्राई हो चुके हैं और इसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा आया है। आप इसे डार्क गोल्डन ब्राउन करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। दूसरी बैच के भी मैंने थोड़े फ्राई कर लिए थे।
और देखिए ये हमारे ज़बरदस्त से ब्रेड रोल बनके रेडी है। त्योहारों की सीज़न चल रही है तो फ्रेंड्स ब्रेड रोल बनाना तो बनता है। और ये ब्रेड रोल मैंने इतने आसान तरीके से आपको सिखाए हैं, इसमें कोई आटा डालने की भी कोई झंझट नहीं है। ब्रेड लीजिए, आलू आलू बॉईल कीजिए और बस सिर्फ बना लीजिए। इसमें कोई तामझाम नहीं है। इसे स्टोर करके बल्क में भी आप रख सकते हो, फ्रीज़र में स्टोर करके। ये ऐसे ही रहने वाले हैं। जब आपका मन करे गरम गरम तेल करिए और बस इसे डिप करके फ्राई कर लीजिए। और ये देखिए मैंने ओपन करके दिखाया इसका टेक्सचर। ये बहुत ही यम एंड टेस्टी बने थे फ्रेंड्स, बहुत ही ज़बरदस्त। ये बहुत ही हिट रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ये मेरी रेसिपी को फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर करना। अस्सलामुअलैकुम।